पाठ सात तोत्तो–चान, घायलों से मिलना। पाठ परिचय, प्रस्तुत पाठ तोत्तो–चान खिड़की में खड़ी नन्ही लड़की पुस्तक का एक अंश है। ये पुस्तक मूल रूप से जापानी भाषा में लिखी गई है। इस पुस्तक में तोत्तो–चान के स्कूली दिनों के प्रारंभिक अनुभवों को बहुत ही सुंदर ढंग से संजोया गया है। प्रस्तुत पाठ में हम तोत्तो–चान के आत्मविश्वास के बारे में पढ़ेंगे। जीवन मूल्य, आत्मविश्वास, व्यावहारिक ज्ञान पर बल, विपरीत परिस्थितियों में न घबराना, परिश्रम, निस्वार्थ भावना, देश प्रेम। तोत्तो–चान अपने जीवन में पहली बार घायल सैनिकों के एक अस्पताल में शहर के तीस प्राथमिक स्कूलों के बच्चों के साथ गई थी। वो किसी से भी परिचित नहीं थी। वैसे हर स्कूल से दो तीन बच्चे भेजे गए थे, पर तोमोए छोटा स्कूल था, इसलिए वहां से एक ही बच्चा भेजा गया था। सारे बच्चों को एक स्कूल की शिक्षिका के मार्गदर्शन में काम करना था। तोत्तो–चान अकेले ही तोमोए का प्रतिनिधित्व कर रही थी। उनके साथ वाली शिक्षिका दुबली पतली थीं। उन्होंने आंखों पर चश्मा लगाया हुआ था। वे बच्चों को एक वार्ड में ले गईं। उस वार्ड में सफेद पाजामे पहने कोई पंद्रह घायल सैनिक थे। कुछ बिस्तर पर लेटे हुए थे तो कुछ चहलकदमी कर रहे थे। तोत्तो–चान आने से पहले मन ही मन घबरा रही थी कि घायल सैनिक कैसे लगते होंगे। वहां पहुंचकर उसने पाया कि घायल सैनिक पट्टियां तो बांधे थे, पर वे सब बच्चों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने हाथ हिलाकर बच्चों का स्वागत भी किया। उन्हें यूं प्रसन्नचित्त देखकर तोत्तो–चान को बड़ी तसल्ली हुई। शिक्षिका ने बच्चों को वार्ड के बीचों बीच खड़ा किया और सैनिकों को संबोधित करते हुए कहा, हम सब आप लोगों से मिलने के लिए आए हैं। इस पर बच्चों ने झुककर सैनिकों को नमस्कार किया। शिक्षिका आगे बोली, आज मई की पांचवी तारीख है, यानी लड़कों का दिन है। हम आपके लिए इस दिन का ही गीत गाएंगे। तब उन्होंने अपने हाथ किसी संगीत निर्देशक की तरह उठाए। बच्चों से पूछा, सब बच्चे तैयार हैं? एक, दो, तीन, चार। और वे ताल देने लगी। बच्चे एक दूसरे को तो नहीं जानते थे, पर गीत से सभी परिचित थे। सब मन लगाकर गाने लगे। छतों के सागर को करके पार, बादलों के सागर को करके पार। तोत्तो–चान को ये गीत नहीं आता था। तोमोए में कभी गाया ही नहीं गया था। वो चुपचाप पास वाले दयालु दिखने वाले सैनिक के बिस्तर के एक किनारे आकर बैठ गई। उसे बड़ा अटपटा लग रहा था। गीत खत्म हुआ ही था कि शिक्षिका ने फिर कहा, अब हम गुड़ियों के त्योहार वाला गीत गाएंगे।
ये गीत भी सब बच्चों ने मिलकर गाया। तोत्तो–चान के अलावा, आओ लालटेन जलाएँ, एक एक करके उन्हें जलाएँ। तोत्तो–चान चुप रहने के अलावा क्या कर सकती थी? जब वे गा चुके तो सैनिकों ने तालियाँ बजाईं। शिक्षिका ने मुस्कुराकर कहा, तो अब टट्टू और घोड़ी वाला गीत हो जाए। एक, दो, तीन, चार। और वे फिर ताल देने लगी। तोत्तो–चान ये गीत भी नहीं जानती थी। गीत खत्म हुआ। जिस सैनिक के बिस्तर के किनारे आकर वो बैठी थी, उस सैनिक ने तोत्तो–चान के सिर पर हाथ फिराया और पूछा,
तुमने कुछ क्यों नहीं गाया?
तोत्तो–चान को बड़ा अफसोस हुआ। आई तो वो सैनिकों का मनोरंजन करने के लिए थी, लेकिन वो उनके लिए एक गीत तक नहीं गा पाई। अतः वो खड़ी हुई और बिस्तर से दूर हटकर पूरा साहस जुटाकर बोली, ठीक है, जो गीत मैं जानती हूँ वही आपको सुना देती हूँ। अब वो होने जा रहा था जो शिक्षिका की योजना के मुताबिक नहीं था। वे अस्थिर हो उठी। क्या गाने वाली हो तुम? उन्होंने पूछा। पर तब तक तोत्तो–चान एक गहरी सांस खींचकर गाने लगी थी। उन्हें चुप रह जाना पड़ा, क्योंकि तोत्तो–चान तोमोए का प्रतिनिधित्व कर रही थी। उसने गहरी सांस खींचकर तोमोए में हर दिन गाया जाने वाला प्यारा गीत सुनाया। चबाओ चबाओ, ठीक से चबाओ, जो कुछ भी तुम खाओ। कुछ बच्चे गीत सुनकर हंसने लगे, कुछ एक दूसरे से आपस में पूछने लगे।
कौन सा गीत है ये?
शिक्षिका ताल देने की कोशिश में थी, पर लय समझ में न आने पर उनके हाथ हवा में ही लटके रह गए। तोत्तो–चान को बहुत शर्म आ रही थी, फिर भी उसने पूरे मन से गाया, चबाओ चबाओ, ठीक से चबाओ, चावल मछली मांस। जब गीत गा चुकी तो वो झुकी और नमस्कार किया। सिर उठाया तो देखती क्या है कि उस सैनिक की आँखों से झरझर आँसू बह रहे हैं। पहले तो उसे लगा कि शायद उसने कोई भूल कर दी होगी, पर तब तक उसके पिताजी से भी उम्र में कुछ बड़े उस सैनिक ने फिर से उसके सिर पर हाथ फिराया, कहा,
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
सैनिक उसके सिर पर हाथ फिराता रहा। उसका रोना थम ही नहीं रहा था। तब शिक्षिका ने गर्मजोशी के साथ संभवतया सैनिक को खुश करने के लिए कहा, अब बच्चे सैनिकों के लिए अपनी अपनी रचनाएँ पढ़कर सुनाएँगे। बच्चों ने बारी बारी से अपनी रचनाएँ सुनाई। तोत्तो–चान ने उस सैनिक की ओर देखा। उसकी आँखें नाक रोने के कारण लाल हो आई थीं, पर वो तोत्तो–चान को देखकर मुस्कुरा दिया। तोत्तो–चान ने मन में सोचा, वाह, कितनी अच्छी बात है, सैनिक हंस रहा है।
सैनिक रोया क्यों था, ये तो वही जाने। संभव है ठीक तोत्तो–चान जैसी उसकी भी एक नन्ही सी बेटी हो। ये भी हो सकता है कि तोत्तो–चान के गीत गाने का तरीका उसके मन को छू गया हो, या फिर युद्ध के अनुभव ने ही उसे हिला दिया हो कि कैसे मोर्चे पर सैनिक भुखमरी की स्थिति में पहुँच चुके थे। संभव है चबाने के गीत ने उसे दुखद याद दिला दी हो कि खाने को निकट भविष्य में शायद अब कुछ न मिले, या उस सैनिक को शायद यही लगा हो कि इन नन्हे मुन्ने बच्चों के जीवन पर भी शीघ्र ही युद्ध के बादल गहरा जाने वाले हैं। अपनी रचनाएँ पढ़कर सुनाने वाले बच्चों को उस समय ये पता न था कि प्रशांत महासागर का युद्ध तब प्रारंभ हो गया है। यही नहीं, युद्ध तेज़ी से फैल भी रहा था, पर बच्चे बाहर की दुनिया से अनजान अपने आप में मस्त और खुश थे। नई जानकारी, तोत्तो–चान the little girl at the window की मूल लेखिका तेत्सुको कुरोयानागी हैं। उनके बचपन का नाम तोत्तो–चान था। तोतो जब दो तीन बरस की थीं, तभी से उन्हें घर की खिड़की पर खड़े रहने की आदत बन गई थी। तोत्तो–चान को करीब सात स्कूल छोड़ने पड़े थे। तोत्तो–चान के कारण जापान ने स्कूली शिक्षा का ऐसा ढांचा, मॉडल तैयार किया जो पूरी दुनिया में जॉयफुल स्कूल के रूप में बहुत प्रसिद्ध हुआ।